हेलो दोस्तों, my YouTube channel Suman technician में आपका स्वागत है। आज मैं फिर आपको बताने वाला हूँ, ये फुल इंजन का पार्ट थ्री है, जो कि हमने नेक्स्ट वीडियो में देखा था कि किस प्रकार से तीन सेटिंग कैसे कंप्लीट करते हैं। अब इसमें हम आपको दिखाएँगे कि ऑयल का प्रेशर कैसे घटाया जाता है, कैसे बढ़ाया जाता है। ये होता है पिस्टन ऑयल का और ये होती है स्प्रिंग। इसकी वजह से ऑयल का प्रेशर बढ़ाया और घटाया जा सकता है। ये आप देख सकते हैं। कुछ इस प्रकार से इसमें फिटिंग भी होगा। मैं आपको फिटिंग करके कम्प्लीटली दिखाऊँगा इसमें कि किस प्रकार से। ये आप देख सकते हैं जहाँ पे मार्क लगा हुआ है, ये पिस्टन और स्प्रिंग यहाँ पे जाएगी, जो कि ये स्प्रिंग जो है ऑयल को प्रेशर घटाती और बढ़ाती है। अगर जो आपको इस प्रेशर कम हो चुका है तो इसकी मदद से आप प्रेशर, ऑयल प्रेशर घटा और बढ़ा भी सकते हैं। बहुत से मैकेनिक भाई ये चीज़ नहीं जानते और नज़रअंदाज करते हैं और जब भी कभी फुल इंजन खोलते हैं तो इस चीज़ को ज़रूर खोल के आप चेक करें कि इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है, या कि स्प्रिंग तो टूटी नहीं है, या कि इसकी गैलरी भी चोक तो नहीं हो गई है। ये चीज़ आपको ज़रूर ध्यान देना है। और इसमें कोई सेटिंग नहीं होता है। पहले तो आपका पिस्टन जाएगा, उसके बाद स्प्रिंग जाएगी और उसके बाद कॉपर वाशर और ये नट लगेगा, जो कि चौदह नंबर बोल्ट है, जो कि इसी में प्रेशर कम और स्पेस ज़्यादा अप डाउन होता रहता है। और इस वीडियो में मैं आपको सारी डिटेल दूँगा और सारी जानकारी दूँगी, जितनी भी जानकारी हैं अब इस इंजन के बारे में अंदर के पार्ट में, तो मैं आपको पूरे कम्प्लीटली आपको फिटिंग करके दिखाऊँगा कि किस प्रकार से इसे फिटिंग करते हैं। तो सबसे पहले तो हमें इसको अच्छी तरीके से टाइट करना है। टाइट करने के बाद फिर हम आपको ले चलेंगे कि आपको फ़िल्टर बॉडी कैसे कंप्लीट करनी है। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा के चैनल को प्रेस कर दें, जो कि ऐसे ही नई नई टॉपिक की वीडियो आपके लिए Sumant technician लेके आता रहेगा। तो चलिए मैं आपको अब दिखाता हूँ कि किस प्रकार से इसकी फ़िल्टर बॉडी के अंदर ऐसा क्या-क्या होता है, जो कि इसमें फ़िल्टर बॉडी से कैसे ऑयल प्रेस करके कैसे जाता है। तो दोस्तों, ये हमारी फ़िल्टर बॉडी है, जो कि मैं इसको इनसाइड अलग-अलग करूँगा और आपको दिखाऊँगा कि क्या रहता है। ये कि ये फ़िल्टर बॉडी रहती है, इसमें ऑयल सील लगी होती है और ये छोटी सी स्प्रिंग होती है। अगर आपकी स्प्रिंग काम करना बंद कर देती है तो ऑयल का प्रेस नहीं होगा और जो कि इंजन सीज होने के चांस ज़्यादा रहते हैं। ये आपको देख सकते हैं, इसमें कुछ इस प्रकार से इसे प्रेस करना चाहिए। अगर इस प्रकार से प्रेस नहीं करती है तो स्प्रिंग को चेंज करें। और आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से फिटिंग होगा। और इसकी ऑयल सील ख़राब हो तो इसको चेंज कर ही दें, क्योंकि ऑयल लीकेज करेगा तो ऑयल का प्रेशर भी घटता बढ़ता हो सकता है। तो आप देख सकते हैं कुछ अभी इस प्रकार से इसे फिट करना होता है। और इसमें भी कोई सेटिंग, ऐसा कोई भी सेटिंग नहीं होती फ़िल्टर बॉडी में भी।
हाँ, अगर आपकी स्प्रिंग लूज़ हो जाती है तो स्प्रिंग प्रॉपर तरीके से नहीं डाल दें। अगर आप नई नहीं डालते हैं और लूज स्प्रिंग रहती है तो ऑयल का प्रेशर प्रेस जो कि बराबर से नहीं होगा और ऑयल धीमी गति से इंजन में रोटेट करेगा। तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से इसे टाइट करना है। और अगर आपकी गाड़ी में भी कोई भी दिक्कत होती है, गाड़ी गर्म होती है, हीट होती है, तो ये चीज़ें ज़रूर चेक करें कि ऑयल हमारा परफेक्ट है या ऑयल नहीं है। आपने देखा कि इस वीडियो में हमने किस प्रकार से इंजन उतारा था। अगर आपने हमारे नेक्स्ट वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जो कि आप लिंक में जाके आप देख सकते हैं कि हमने इस गाड़ी का किस वजह से इंजन उतारा था और उसी का ये पार्ट थ्री है, जो कि आप देख सकते हैं। फ़िल्टर बॉडी हमारी हो चुकी है कंप्लीट। अच्छी तरीके से हम इसे टाइट कर लेंगे, जो कि कहीं से ऑयल लीकेज की समस्या ना हो। और जब भी कभी आप इंजन खोलते हैं तो फ़िल्टर बॉडी को खोल के अच्छी तरीके से क्लीन करें, उसके बाद फिर उसी प्रकार फिटिंग करें। अगर आप क्लीन नहीं करते हैं और फिटिंग नहीं करते हैं तो इसमें डस्ट वगैरह आ जाता है, जो कि दिक्कत करने लगेगा। तो दोस्तों, जैसे कि आपने देखा कि हम किस प्रकार से फ़िल्टर बॉडी कंप्लीट की और अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इंजन की टाइमिंग कैसे फिटिंग करते हैं और आरसी लीवर, गवर्नर सेटिंग, सारी चीज़ें इसमें डीजल की क्वांटिटी सब मैं दिखाऊंगा। ये देख सकते हैं आप क्लेम फ्लावर, जो कि क्लेम फ्लावर में दो वाशर और एक लाख होता है, दो क्लेम फ्लावर होते हैं, जो कि आपको सबसे पहले क्लेम फ्लावर रखना है, फिर बीच में वाशर रखना है, फिर क्लेम फ्लावर, फिर वाशर, फिर लॉक। तो सबसे पहले तो हमें क्लेम फ्लावर रखना है। ये हमने क्लेम फ्लावर रख दिया और जो कि फिर इसके बाद हमें वाशर रखना है। वाशर रखने के बाद फिर क्लेम फ्लावर रखना है, फिर वाशर और फिर लॉक। अगर आप इस दौरान वाशर अंदर की तरफ रख देते हैं तो केम का टाइमिंग डिसमैच हो सकता है और आधी कैम चलेगी, जो कि इंजन में दिक्कत आना चालू हो सकती है। तो इसीलिए कभी भी आप इसको फिटिंग करते हैं तो कुछ इसी प्रकार से फिट करें, अंदर की तरफ वॉशर ना रखें, बीच में वाशर रखें और आगे की तरफ वाशर रखें और फिर लॉक लगाएं। जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से इसे फिट किया जाता है। और जैसे कि मैंने केम सारे लगा दिया है और लगाने के बाद अब हम इसमें लॉक लगाएंगे। लॉक की मदद से इसे अच्छी तरीके से फिट कर लेंगे और जो कि आप देखेंगे कि किस प्रकार से फिटिंग होता है। और दोस्तों, ऐसे ही रोज़ाना नई नई टॉपिक की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें, ऐसे ही रोज़ाना नई नई टॉपिक के लिए।
ये देख सकते हैं, ये हमारे कैम कंप्लीट हो चुके हैं। और अब मैं इसमें दिखाता हूँ आपको कि engine timing कैसे फिटिंग करते हैं और कैसे कम्प्लीटली। जो सबसे मेन पॉइंट होती है इंजन की टाइमिंग किस प्रकार से फिट होता है। और इसकी पहले सबसे पहले तो हम आरसी लीवर लगाएंगे, आरसी लीवर सेट करेंगे, फिर उसके बाद हम इसमें केम लगाएंगे। ये देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आरसी लीवर लगेगा और ये बहुत ही आसानी से लग जाता है, जो कि इसमें कोई भी हथौड़ी का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि एल्युमिनियम का रहता है, इसके टूटने के भी चांसेस ज़्यादा होते हैं। और ओवर कभी ऐसा भी होता है कि हम इसको ज़्यादा टाइट भी कर देते हैं तब भी ये टूट जाता है। और वैसे भी दोस्तों मैं तो मानता हूँ जो भी आप पार्ट डालते हैं तो ओरिजिनल ग्रिप्स का डालें, क्योंकि जो ग्रिप्स कंपनी ने ही इंजन बना के दिया तो वो अपने इंजन के लिए परफेक्ट सामान भी देता होगा। विदाउट लोकल कंपनी का ना डालें। और इसमें भी कई प्रकार के ग्रिप्स में भी कई वैरायटी आती हैं जो कि ओरिजिनल ग्रिप्स ही डालें। जैसे आप देख सकते हैं मैं ओरिजिनल ग्रिप्स का ही डाल रहा हूँ। और इसमें भी लोकल भी क्वालिटी आती है जो कि लोकल ग्रिप्स आता है। तो आप कभी भी अगर आप कोई भी पार्ट डलवाते हैं तो ओरिजिनल ग्रिप्स ही डलवाएं। तो अब आपको मैं अंदर का कुछ सेटिंग दिखाता हूँ। ये चीज़ आप देख सकते हैं, जो बिंदी है फुल ऊपर की तरफ होना चाहिए, एकदम केम के सीधे होना चाहिए, जो कि ये चीज़ आप देख सकते हैं मार्क लगा हुआ कुछ इस प्रकार से इसे ऊपर की ओर होना चाहिए। अगर जो ये अप डाउन थोड़ा भी इधर उधर होता है तो इंजन की टाइमिंग डिसमैच होती है। तो आप ये देख सकते हैं ये केम में भी उसी प्रकार से दांते में निशान रहता है और कुछ इस प्रकार से इसे फिट किया जाता है। तो अब मैं देख सकते हैं ये हमारा केम कैसे क्लीन है एकदम। अब हम इसको फिट करते हैं किस प्रकार से आपको दिखाते हैं। तो ये इस प्रकार से कुछ इंसाइट होगा, ये देख सकते हैं आप, और बड़े ही आसानी से फिट हो जाता है, जो कि बहुत से लोग हथौड़ी का प्रयोग करते हैं और दिक्कत भी करते हैं। ये देख सकते हैं ये आराम से बैठ गया। और इसकी टाइमिंग, आपको टाइमिंग की बात करूं तो आप इसमें देख सकते हैं कि किस प्रकार से इसमें फिट किया गया है। कैमरे को एडजस्ट कर लूँ फिर आपको दिखाता हूँ। ये चीज़ देख सकते हैं, ये बिंदी, ये इंजन की टाइमिंग, और ये हमारा पिस्टन फुल टॉप पोजीशन पे, ये चीज़ आप देख सकते हैं। ये फुल ऊपर, कभी भी आप क्रैंक में मार्क बना हो या ना बना हो, आप कभी भी कोई भी इंजन होता है तो फुल टॉप पे, फुल इंजन को टॉप पोजीशन पे लेके और केम को सेट कर सकते हैं। अगर जो आपकी गाड़ी क्रैंक में भी निशान बना हुआ है और नहीं बना हुआ है तब भी, भी अगर इस दौरान आप इसके दांते मैच डिसमैच हो जाते हैं तो इंजन के परफॉर्मेंस में बहुत सी दिक्कतें आना चालू होती हैं और बहुत सी दिक्कतों में तो स्टार्टिंग भी प्रॉब्लम आती है, क्योंकि जब इंजन को फुल टॉप पोजीशन पे जब जाता है, ये देख सकते हैं ये कुछ इस प्रकार से ये भी लगेगा ये। तो सारी चीज़ें आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से इसमें हमने कम्प्लीटली कैसे फिटिंग कर रहे हैं, कैसे बता रहे हैं, जो कि अब हम इसमें ऑयल गियर सेट करेंगे और ये इसकी चाबी होती है, चाबी को पहले फिट करेंगे। चाबी को फिट करने के बाद हम ऑयल गियर सेट करेंगे। इसमें भी कोई टाइमिंग नहीं होती है और इसमें खाली इसकी जो पिन होती है उसको मिला के खाली बैठाना होता है, ये देख सकते हैं आप। और आप बहुत से मैकेनिक भाई इसमें पेचकस का प्रयोग करते हैं और पेचकस के अलावा इसमें पाने का भी प्रयोग करते हैं, तो ऐसा ना करें। कभी भी आप अगर जो बोल्ट टाइट करते हैं तो कपड़ा लगाएँ, कपड़ा लगाने के बाद इसको अच्छी तरीके से टाइट कर लें, बहुत ही आसानी के साथ ही ये टाइट हो जाता है। और आप अगर जो उस दौरान पेचकस की मदद से सेट करते हैं तो इसके भी डैमेज, क्रैंक के दांते भी डैमेज होने के चांस ज़्यादा होते हैं, जो कि जो हमारा क्रैंक है वो जाम चलने लगता है, ये आप देख सकते हैं। और कपड़े को हम बड़े आसानी के साथ निकाल देंगे, ये देख सकते हैं। ये हल्का प्रेस किया और कभी भी आप इंजन इस प्रकार से घुमाते हैं तो इस तरीके से घूमना चाहिए। अगर जो इस दौरान अगर आपका इंजन जाम चलता है तो पुनः इंजन को खोलें और कुछ इस प्रकार से इसे फ्री करें। अगर इस दौरान आप फ्री नहीं करते हैं तो इंजन में, अगर इंजन हमारा फ्री नहीं होगा तो बहुत सी दिक्कतें हो सकती हैं। तो आप देख सकते हैं ये हमारा पंप है। और वैसे भी हमने पंप की खास करके आपको सेटिंग ही बताई थी। अगर आप इसमें दो तरीके से इसकी टाइमिंग, पंप की भी टाइमिंग आप चेक कर सकते हैं, या कि इसका प्रेशर देख के चेक कर सकते हैं, या कि इसका ढेबरी वाल्व निकाल के भी चेक कर सकते हैं। तो मैं तो बिना ढेबरी वाल्व के ही चेक करता हूँ। वैसे भी अगर जो आपने मेरा नेक्स्ट वीडियो नहीं देखा है तो उसमें जाके देख लें, इसमें लिंक, पंप के लिए लिंक स्पेशली डली हुई है, जो कि किस प्रकार से इसमें फिटिंग किया जाता है। तो अगर आप पंप कभी भी बनवा के लेके आते हैं, नया प्लंजर और नया ढेबरी वाल्व डालते हैं, तो कभी भी आप अगर जो डालते हैं तो उसमें सिम्स जो हैं, मैं तो वैसे ही प्रॉपर सिंगल सिम ही डाल के टाइट करता हूँ, सिंगल या डबल, जैसे ही जितनी सिम पे वो अपना टाइमिंग लेगा उतना सिम पे हम डालते हैं और उतना सिम पे ही उसको टाइट करते हैं। अगर हमारा इंजन टाइमिंग जो है पंप की हमने सिम ज़्यादा बढ़ा दिया और घटा दिया तो दिक्कत आना चालू हो जाती है। और जो हमारा आरसी लीवर है पंप के लीवर में सेट होता है, जो कि डीज़ल जैसे ही हम थ्रोटल लेते हैं तो डीज़ल की क्वांटिटी घटती और बढ़ती रहती है। तो आप देख सकते हैं इसे हमने फिट किया। फिट करने के बाद अच्छे तरीके से इसको टाइट करेंगे और कोई भी पार्ट, कोई भी नट बोल्ट आप अगर जो टाइट करते हैं तो उसको प्रॉपर तरीके से टाइट करें। अगर जो इस दौरान आप बोल्ट को बराबर नहीं टाइट करते हैं तो लूज कंडीशन होगा और गाड़ी चलेगी, वाइब्रेट करेगी, तो वो बोल्ट टूट जाएगा या ढील निकल के गिर जा सकता है। तो ऐसा ना करें, कोई भी पार्ट का अगर जो आप बोल्ट टाइट करते हैं तो इसे प्रॉपर तरीके से ही टाइट करें। अगर जो टाइट करते हैं तो ये देख सकते हैं। अब मैं आपको दिखाऊंगा आरसी लीवर। सबसे पहले तो हमें एस्केलेटर, जैसे आप देख सकते हैं ये हम एस्केलेटर ले रहे हैं तो ये अप डाउन कर रहा है और हमारा आरसी लीवर बराबर तरीके से वो फिट है, जो कि अब मैं आपको दिखाऊंगा पंप फिट करने के बाद कि इसे आरसी लीवर, जो इसमें सबसे महत्वपूर्ण सेटिंग होती है आरसी लीवर की। अगर आरसी लीवर आपका सही से सेट नहीं होगा तो गाड़ी पिकअप में, रेसिंग में कच्चा धुआँ देना, स्मोक करना, बहुत सी दिक्कतें हो सकती हैं। तो आपने जैसे देखा है मैं एस्केलेटर को फुल लिया हुआ हूँ और लेने के बाद हम इसको नट को अच्छी तरीके से टाइट कर रहे हैं। ये आप देख सकते हैं इसमें किस प्रकार से हम इसे टाइट कर रहे हैं। सबसे पहले तो हमें एस्केलेटर को फुल रेस लेके रखना है और लीवर को डाउन करके रखना है, जो कि हमारा आरसी लीवर नीचे पोजीशन पे रहे। ये अब देख सकते हैं हम स्टॉप खींच रहे हैं तभी वो हमारा अप डाउन करता है। अगर हम एस्केलेटर लेते हैं तो कोई हमारे आरसी लीवर में कोई चहल पहल नहीं होना चाहिए। और मैं अब आपको दिखाता हूँ पीछे की तरफ। ये जैसे ही हम, अगर आस, आपका गवर्नर सेटिंग सही है, जैसे ही हम हल्का एस्केलेटर थ्रोटल लेंगे तो हमारा गवर्नर जो है पीछे की तरफ जो डीजल की क्वांटिटी घटा घटाता और बढ़ाता है वो हल्का चाल उसमें होना चाहिए। ये देख सकते हैं हमने एस्केलेटर को फुल लिया और इसको फिर प्रॉपर तरीके से टाइट कर रहे हैं। ये कुछ इस प्रकार से हमारा आरसी लीवर डाउन पोजीशन में हुई होना चाहिए और एस्केलेटर जो हमारा है फुल डीजल की क्वांटिटी में होना चाहिए। अगर आप इस दौरान सेटिंग नहीं मिलाते हैं तो गाड़ी में दिक्कत आना चालू हो जाता है और बहुत सी दिक्कतें आने लगती हैं। तो आप देख सकते हैं ये कुछ इस प्रकार से इसकी सेटिंग किया जाता है। और आप अगर जो इस सेटिंग को फॉलो नहीं करते हैं, अच्छी तरीके से नहीं सेट करते हैं, तो आपकी गाड़ी में दिक्कत होना ज़र आवश्यक ही है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इंजन हमारा कुछ किस प्रकार से दिखेगा। ये देख सकते हैं हमारा गवर्नर, जैसे ही हम एस्केलेटर लेते हैं ये हल्का डाउन अप डाउन पोजीशन पे लेता है, आप चेक देख सकते हैं ये। और हमारे आरसी लीवर में कोई चाल नहीं होती है अगर गाड़ी बंद कंडीशन में है तो। अगर स्टार्ट कंडीशन में होगी तो हमारा आरसी लीवर डीजल के हाफ पोजीशन पे आ जाता है, जो कि गाड़ी हमारी स्टार्ट होती है और जैसे ही एस्केलेटर लेते हैं तो हमारा आरसी लीवर अप डाउन करता है और डीजल की क्वांटिटी बढ़ती है और गाड़ी रेस होती है। जो बोलते हैं बहुत सी गाड़ियों में पिकअप प्रॉब्लम होती है, तो इसकी वजह से भी दिक्कत हो सकती है। आप देख सकते हैं। चलिए मैं इसको कम्प्लीटली जल्दी से फिटिंग कर लेता हूँ। और सपोज that मैं उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और आपका और अपना पसंदीदा यूट्यूब चैनल Sumant technician को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें ऐसे ही रोज़ाना नई नई टॉपिक की वीडियो के लिए। और जो हमारा अब आएगा पार्ट फोर, अगर आपको भी ये देखना है पार्ट फोर का वीडियो तो आप बहुत जल्द ही पार्ट फोर का वीडियो आप देख सकते हैं। और जो हमारा ये पार्ट थ्री है, इंजन के अंदर सारी जानकारी दी हुई गई है। और जो हमारा पार्ट फोर आने वाला है, उसमें आपको ब्लॉक पिस्टन की जानकारी दी जाएगी कि कुछ किस प्रकार से इसे फिटिंग किया जाता है। चलिए मैं जल्दी से इसको टाइट करता हूँ। और दोस्तों, ऐसे ही नई नई टॉपिक की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और पार्ट फोर देखना ना भूलें। तो दोस्तों, मिलते हैं पार्ट।